असलाम वालेकूम स्टू देन्स आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे यूनिट 4 अलजेबरिक एक्सप्रेशन एक्सरसाइस नंबर 4.9 इसमें हम फॉम्मुलाज यूज करेंगे आपको यहां पर गिवन हैं फॉम्मुलाज ए प्लस पी होल क्यूब इस एक्वल टू अब इस को भी आप इस तरह से भी लिख सकते हो और इस तरह से भी लिख सकते हो डिफरिंट ही है जब माइनस को साइन है प्लस में तो अल ही प्लस साइन है लेकिन जब माइनस को साइन है तो और प्लस पिर माइनस पिर प्लस पिर माइनस और यहां सारे माइनस के साइन है अब यहां पर question है आपके पास, question में कहा गया है, find the cube of the following, cube कहते हैं 3 को. यहां पर आपको first drum and second drum given है, two drums given है, और आप से कहा है find the cube, इसका आपको find out करना है cube. अब क्यों find out करने के लिए हमने start करना है solution as we know that मालू में हमें. अब students, यहां पर आप चेक करें क्योंकि यहां पर में plus का sign है, तो हमने plus का formula यूज किया और हम जान लें कि यह equal है इसके, अब आपकी मरसी है, इसमें से first one भी आप चूज कर सकते हैं, आप लिखना चाहें इस तरहां से भी और फिर इस तरहां भी जैसे आपको समझ आए, बेत 3x प्लस 4 whole cube is equal to first round, आपको यहां 3x पूट करनी है, और ओपर cube, क्यूब कि यहां 1st round, आपको 3x गिवन है और यहां a cube पूट करना है, तो a की प्लेस पर 3x गिवन है और b की प्लेस पर 4 गिवन है, तो आपने लिखना है, b की जगा पर 4 का cube, प्लस पसाइं 3, अब a and b लिखन 3X और B की प्लेस पर लिखोगे 4 एंड ब्रेक्ट में या लिख दोगे 3X प्लस 4 यानि A की प्लेस पर 3X प्लस कसाइन B की प्लेस पर 4 या आपने इस तरह से नंबर स्पुट कर लिए अब 3X पर क्यूब है 3 पर क्यूब मेंज 3 मुल्टिप्लाइब 3 3 मुल्टिप्लाइब 3 9 9 मुल्टिप्लाइब 3 27 यहा लिखोगे आप 27X क्यूब प्लस कसाइन अब 4 पर क्यूब मींस 4 4 जा 16 और 16 4 जा 64 प्लस कसाइन अब आपने यह पर लिखना है 3 3 जा 9 9 4 जा 36 36X एंड ब्रेक्ट में आपने लिख दिया 3X प्लस 4 अब आपने नेक्स स्टेप में 27X क्यूब प्लस 64 प्लस आपने 36 मुल्टिप्लाइब 3 36 मुल्टिप्लाइब 3 से आंसर आप गया 108 X मुल्टिप्लाइब X X स्क्वाइब प्लस कसाइन 36 मुल्टिप्लाइब 4 means कि 36 x को अब आपने 4 से मल्टिप्लाइ करना है answer आप गया 144 x अब इसको अरेंज करते हैं first 27 x cube plus 108 x square plus 144 x and plus 64 complete हो गया है part 1 exercise 4.9 का question 1 का part 1 completed now यहां पर आपको second part given इसमें given है 5 x plus 2 y as we know that a plus b whole cube is equal to a cube plus b cube plus 3 a b bracket plus b this is the formula हम यहां पर मालूम करेंगे find the cube of the following हमें इसका cube find out करना है तो हम यहां पर डिख देंगे 5 x plus 2 y और whole पर आपने रिखा cube now आपने रिखा first from cube plus second from tube plus 3 then first from second from and first from plus second from अब अपने first from में यहां पर put कर दिना है 5 x second from में put कर दिना है 2 y यहां 5 x 2 y and then 5 x and then 2 y यह अपने formula में values put कर दिना है expand करना है formula को अब 5 x पर cube है means कि आप यहां पर लिखोगे 5 x 5 x 5 x 25 x 5 x 5 x 125 x cube plus cos 2 per cube means कि 2 x 2 4 and 4 x 2 8 8 y cube plus 3 multiply by 5 15 and 15 multiply by 2 30 x y and bracket में 5 x plus 2 y अब अपने लिख दिना है 125 x cube plus 8 y cube plus 30 multiply by 5 150 x square y because यहां x है यहां x है पावर square में आ गई plus cosign and 30 multiply by 2 60 x and y square because यहां y and यहां y दोनों multiply गए तो बन गया y square यह हमारा part question number one ka part two solve है now students we are going to solve question number one part five if we have noticed that यहां आपको minus sign given है आप यहां पर लिख दोगे 3 x minus 1 upon 3 y as we know that यहां मालूम करना है and as we know that the formula of अगर mid में हम minus है तो आप लिखते हो a minus b cube is equal to a cube minus b cube minus 3 a b and bracket में a minus b this is our formula अब इसमें आपने x की first place पर a की place पर given है 3 x minus 1 upon 3 y और यहां वेने cube तो a की place पर 3 x पूट करना है and b की place पर 1 upon 3 y first drum cube minus second drum cube minus 3 a b and a minus b यहां अपने पूट करना है 3 x यहां पूट करना है 1 upon 3 y यहां 3 x यहां 1 upon 3 y and 3 x minus 1 upon 3 y अब आपने अपर 3 का cube means 27 x cube minus 1 upon 3 का cube means 27 y cube minus then आपने 3 से 3 cancel किया आपने लिख दिया 3 x upon y क्योंके 3 x को 1 से multiply किया 3 x और यहां upon में आपको given है y अब bracket में लिख दिया 3 x minus 1 upon 3 y next step में अब हमने करना यह है कि 3 x upon y यहांनी इस value को 3 x से multiply कर दिना है तो result क्या होगा देखते है 3 multiply by 3 9 3 3 is a 9 9 x square upon y आजाएगा answer minus 9 x square upon y आप यहां लिख देंगे minus 9 x square upon y अब next step में आप यहां पर minus cosign है यहां minus cosign है minus minus plus 3 x multiply by 1 3 x and y multiply by 3 y 3 y square आप लिख दोगे plus 3 x upon 3 y square आप 3 से 3 cancel कर दें और यह answer देगा x upon y square अब आप यहां लिख दोगे 27 x cube minus 1 upon 27 y cube minus 9 x square upon y and plus cosign x upon y square यह आपका question solve हो गया है this is our answer exercise 4.9 question number 2 where find the value of यहां आपको find करने है value और value किसकी find out करने है आपको value find out करने है part 1 में आपको given है x cube plus y cube t और given है आपको x plus y is equal to minus 5 and x y is equal to 8 आपको given है और आपको required है आपको find out करने x cube plus y cube is equal to question mark अब solution पर आते है solution में हमें as we know that formula हमें मालूम है हम जानते है as we know that हमें यह भी मालूम है x plus y given है हमें minus 5 क्योंके हमें cube required है now cubing on both sides इन दोनों पर हमने cube apply कर दिना है now cubing on both sides यहां भी हमने cube apply किया is equal to minus 5 लिखा हुआ है और यहां भी हमने cube apply किया both sides पे cube apply किया cube apply करने से क्या होगा कि यह पूरा expand हो जाएगा यह बन जाएगा formula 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 expand कर देते हैं यहां x cube plus y cube plus 3xy bracket में x plus y is equal to minus 5 per cube means minus 5 multiply minus 5 multiply minus 5 यहांनी 5 को 3 time expand किया आपने x cube plus y cube plus 3 अब x y की value हमें question में given है और x plus y की value question में given है हम इसमें put कर देते हैं x y की value को 8 और x plus y की value given है minus 5 और यहां पर 5 multiply by 5 25 and 25 multiply by 5 125 और sign यहां minus का आएगा because cube है तो पहली बात यहां पर और नमबर है minus minus plus and plus minus minus अब आपने लिखने हैं यहां x cube plus y cube then plus minus minus 3 multiply by 8 24 24 multiply by 5 क्या आपको करना होगा calculate यहां आगया 120 is equal to minus 125 आपने 3 को 8 से multiply किया 24 आया and 24 को 5 से multiply किया तो 120 आया and then plus और minus का sign यहां minus आगया अब आपने find out कि यह x cube plus y cube की value को minus 125 equal to के बाद है तो minus 120 को जब यहां shift के equal to के plus आगया 120 अब आपने लिखा x cube plus y cube is equal to minus plus minus 125 में से 120 को minus किया तो आगया 5 minus 5 minus इसके क्योंके 125 ग्रेटर है 120 स्मॉलर है sign आप देखते हैं big number का तो यहां पर minus का sign चो किया यह हमें required था x cube plus y cube की value find out करनी की तो minus 5 हुमारा answer आगया है solve होगया है question now students यहां question number 2 का part 3 हम solve कर रहे है और आपको यहां find करनी है value y cube minus z cube की और given आपको यह दोनों है y minus z and y z given है हमें and required है y cube minus z cube is equal to question mark solution है as we know that हमें मालूम है के y minus z given है हमें 4 now taking cube on both sides because हमें here cube required है तो हम इस पर both sides पर cubing कर देंगे जब हमने यहां cubing की तो अब हमने इस पर formula लगा देना है formula expand कर देना है लेकिन sine cube के middle में minus कर है तो हम minus वारा formula अप्लाई करेंगे हम इसको expand करेंगे y cube minus z cube minus 3 y z and bracket में लिख देंगे y minus z is equal to 4 का cube 4 multiply by 4 16 and 16 fours are 64 इसी तरह से y cube minus z cube minus 3 अब आपको y z यहां पर question में given है minus 5 यहां पर आपको given है y z equal to minus 5 तो यहां y z की place पर आप उट कर देंगे minus 5 और y minus z आपको given है 4 यह भी आपको question में given है अब आपने लिखा y cube minus z cube minus minus plus 3 5s are 15 and 15 4s are 60 is equal to 64 यहां तक question solve हो गया है अच्छे इसप्वेंट अब last step में करना है आपने यहां पर आपने find out करना है y cube minus z cube को तो आप यहां लिख दें y cube minus z cube और यहां equal to के 64 है तो plus में 60 है तो यहां हो गया minus 60 तो y cube minus z cube 64 minus 60 आंसर आ गया 4 this is our answer यहां में find out करना था और यह हमारा question completely solve हो गया है हमने question solve किया है question number 2 का part 3 exercise number 4.9 now students यहां पर आपको question 2 का part given है 4 part given है और इसमें कहा है आप से find the value of b cube plus 1 upon b cube when b plus 1 upon b is equal to 3 given है b plus 1 upon b equal to 3 and required है b cube plus 1 upon b cube is equal to question mark solution में आते है हमें मालूम है as we know that b plus 1 upon b is equal to 3 now taking cube on both sides because हमें यहां पर cube required है तो हमें दोनों sides पर cubing कर दी अब यहां पर first place पर b given है second place पर 1 upon b given है formula explained कर दिया first time cube plus cosine second time cube plus cosine 3 first time second time bracket first time plus second time तो यह formula हमने expand कर दिया है is equal to 3 का cube means 3 को आपने 3 time expand कर दिया है अब यहां पर sprints b से b cancel अब आपके पास आगे continue से करते है अब आप लिगदें b cube plus 1 upon b cube plus cosine 3 bracket में b plus 1 upon b is equal to 3 3s are 9 and 9 multiplied by 3 27 अब आप आप जाएगा b cube plus 1 upon b cube plus 3 और b plus 1 upon b की value में given है 3 is equal to 27 अब आपने 3 3s आपने 9 करना है और equal to के बाद जाके आपके step और करने plus 9 equal to 27 अब next step में क्या होगा 27 में से आपने 9 को minus कर देना है तो remaining answer आजाएगा 18 तो b cube plus 1 upon b cube की value आजाएगी 18 question 2 का part 4 आपके सामने है b cube plus 1 upon b cube is equal to 18 now यहाँ पर हमें question 2 का part 5 given है हमें यहाँ पर given है x minus 1 upon x equal to 4 और required है x cube minus 1 upon x cube is equal to question mark solution पर आते हैं as we know that यह हमें मालूम है कि is equal to 4 given है यह value हमें find out करना है cube taking cube on both sides हमें यहाँ आपके cube का formula अप्लाई किया both sides पर cubing कर दी अब यह gram तो बन गई जो formula expand हो गया formula बन गया है अब हम formula को expand कर देते है अब हम formula को expand करते है x cube minus 1 upon x cube minus 3 first gram फिर second gram यानि x फिर 1 upon x and bracket में x minus 1 upon x equal to 4 को 3 time expand कर दिया अब यह हुआ कि x से x यहाँ cancel रिख दिया 3 और पर आपने लिखा x minus 1 upon x is equal to 4, 4 जा 16 and 16, 4 जा 64 अब x cube minus 1 upon x cube की value हमें find out कर दिया 3 हमने लिखा x minus 1 upon x question में हमें गिवन था 4 हमने लिख दिया 4 और पर हमने लिखा x cube minus 1 upon x cube 3, 4 जा अच्छा, साइन यह आपर minus का and 3, 4 जा 12 is equal to 64 फिर आपने लिखा x cube minus 1 upon x cube is equal to 64 and minus 12 shift हुआ तो बन गया plus 12 तो यहाँ answer आगया 76 तो कि आपने plus कर दी value 64 में 12 plus किया तो students यह हमारा question number 2 का part 5 solution आपके सामने now students यहाँ पर question 2 का part 6 आपको गिवन है और आपको find करने है value इसकी और आपको गिवन है 2x minus 1 upon 3x equal to 5 given है आपको value और आपको required है यह question mark start करते है solution में हम लिखेंगे as we know that as we know that 2x minus 1 upon 3x is equal to हमे 5 given है हमने find out करना है cube तो हम इस पर करते हैंगे cubing on both sides हमने यहाँ पर both sides पर cubing कर दी अब यह formula बन गया first from 2x है और second from 1 upon 3x है तो पहले हम formula का bracket बनाते है cube minus cosine second from cube minus cosine 3 formula का first from second from first from minus second from is equal to 5 का cube 125 अब हम यह first from में put करना है 2x second from में put करना है 1 upon 3x यहाँ first from में put करना है 2x यहाँ 1 upon 3x और यहाँ पर 2x और 1 upon 3x पहले formula का sketch बनाया है और फिर हमने इसमें value पुट कर दी 2x का cube है तो 2 का cube means 8x cube 1 upon 3 का cube है तो 27x cube minus cosine अब यहाँ यह देखें आप 3 से 3 कैंसल 2 से 2 कैंसल 2 1s आ यहाँ आगया 2 आप bracket में given है 2x minus 1 upon 3x और we know that case की value question में हमें given है 5 तो हमने put कर दी 5 find out करना था x cube यहाँ वाली value को तो 25s are 10 is equal to 125 अब आपने 8x cube minus 1 upon 27x cube 125 minus है तो हो गया plus 10 और 125 में 10 plus किया तो equal हो जाएगा 135 के यह हमारा answer आगया 8x cube minus 127x cube की value जो इक्वल है 135 के now students यहाँ question 2 का part 7 given है और इसमें find करने है value a cube plus 1 upon a cube की और आपको given a plus 1 upon 2 is equal to 6 start करते है question given है हमें यह value और required हमें यह value और solution में हम as we know that हमें मालूम है के 6 लेक्वल है now क्यूंके हमें cube required है तो now taking cube on both sides अब हम दोनों साइट्स पे cubing कर देंगे जब बोस साइट्स पे cubing की तो यह बन गया कि यहाँ भी cube है और इस पर भी अपने cube लिख दिया है अब आपने इसको यह बन गया formula इसको expand कर देना है mid में sign है plus का तो plus का formula अपलाए होगा यहाँ formula expand कर देते हैं यानि first drum cube plus का sign second drum cube plus का sign 3 first drum second drum plus mid में is equal to अच्छा 6 पे cube है तो आप लिखने 6 multiply by 6 multiply by 6 अच्छा first drum में यहाँ पुट करेंगे a यहाँ पर आप पुट करेंगे 1 upon 2a यहाँ पर भी a यहाँ पर 1 upon 2a यहाँ पर a और यहाँ पर 1 upon 2a अब यह हो जाएगा a cube plus 1 upon 8a cube plus का sign a से a cancel answer आगिया 3 upon 2 because 3 1s are 3 और नीचे यहाँ 2 अब a plus 1 upon 2a की value आपको गिवन है 6 आपने लिख दिना है 6 is equal to 6 6 हा 36 and 36 6 हा 216 यहाँ पर a cube plus 1 upon 8a cube plus 3 3 is a 9 is equal to 216 आगिया अब आपने 216 लिखा हुआ है और plus 9 था यहाँ जाके होगिया minus 9 जब 216 में से minus 9 किया तो आपके पास answer आजाएगा यह required है यह आपको find out करने is equal to से पहले लिख दें इसे आप 216 में से 9 minus कर देते हैं answer आजाएगा 207 यह आपको required था और यह आ गया यह question 2 का part 7 हमने complete solve कर लिया है